स्वागत है आपका Prabhat Exam के YouTube Channel में। और इस वक्त की बड़ी खबर ये है कि यूनियन पब्लिक सर्विस कमीशन ने ये नोटिस यहाँ पे आज ही रिलीज़ कर दिया गया है। जो आपका मेन का एग्ज़ाम का रिजल्ट आया था उसके बेसिस पे आप पर्सनालिटी टेस्ट कंडक्ट कराए जाएंगे। और आप नोट कर सकते हैं कि आपका जो पर्सनालिटी इंटरव्यू है ये 26 अप्रैल से स्टार्ट होने वाला है और इसकी लास्ट डेट जो रहेगी वो ये 18 जून तक ये आपके इंटरव्यूज़ चलेंगे। आप देख सकते हैं जल्दी से कि स्केड्यूल जो है पूरा पर्सनालिटी टेस्ट का वो रिलीज़ कर दिया गया है। रोल नंबर वाइज यहाँ पे बताया गया है क्या डेट रहेगी किस रोल नंबर के लिए, और उसके साथ ही ये दो सेशंस में कंडक्ट कराया जाएगा, यानी कि फोरनून एंड इसके साथ ही आफ्टरनून। तो फोरनून जो है वो सुबह 9 बजे से रहता है और जो आफ्टरनून सेशन है वो दोपहर 1 बजे से होता है। इसके साथ फ्रेंड्स ये भी क्लियर कर दिया गया है कि जो आपका ई समन लेटर है वो आपको इनकी वेबसाइट पर मिल जाएगा। ये वेबसाइट आप नोट कर सकते हैं U P S C online dot in और इसके साथ ही U P S C G O V dot in. यहाँ पे आपको जाना है और इसे डाउनलोड करना है। ये ई समन जो है कुछ ही समय में शॉर्टली ये अवेलेबल हो जाएगा। इसके साथ ही फ्रेंड्स आप ये भी नोट कर सकते हैं कि देखिए इसमें 796 वैकेंसीज़ हैं। यस फ्रेंड्स, इसमें 796 वैकेंसीज़ हैं और टोटल जो कैंडिडेट्स इसमें बुलाए गए हैं वो है 2046। तो अब आप देख सकते हैं कि इसमें कंपटीशन रहने वाला है। आप बिल्कुल भी एंग्जाइटी या प्रेशर में मत आइएगा, बस आप अपनी तरफ से अच्छी तैयारी कीजिएगा और फोकस रहिएगा। सो फ्रेंड्स, इसमें कुछ गाइडलाइंस भी हैं जो आपको पता होनी चाहिए। इसमें गाइडलाइंस में ये बताया गया है कि कोविड नाइन्टीन के चलते जो कॉम्पिटेंट अथॉरिटी है उसने ये कहा है कि जो आपका to and fro air fare है, यानी कि आने जाने का जो खर्चा है उसमें सबसे लोएस्ट यानी कि सबसे कम जो आपका आने जाने का खर्चा होगा वो आपको सरकार रीइम्बर्स कर देगी। जो भी आउटस्टेशन कैंडिडेट्स हैं उनके लिए ये फैसिलिटी रखी गई है। अब आपको इसमें ये फॉलो करना है कि आप जो है चीपेस्ट फ़्लाइट टिकट ही बुक कीजिएगा, यानी कि इकोनॉमी क्लास की। और इसके साथ ही जैसे ही आपको अपना ई समन लेटर मिलता है उसके अकॉर्डिंगली आप ये बुक कर लीजिएगा। और आपको बुक कहाँ से करनी है, तो या तो आप एयरलाइन पे जाके उनकी ऑनलाइन वेबसाइट से कर सकते हैं या काउंटर से कर सकते हैं। उसके अलावा जो ऑथराइज्ड डिपार्टमेंट है जैसे कि department of expenditure, ministry of finance, Ashoka tours and travels, उसके साथ ही I R T C, तो यहाँ पे जाके ही आप इसे जो है अपनी टिकट को बुक कर सकती हैं। तो ये ही दो जगह है जहाँ से आपको अपनी फ़्लाइट बुक करनी है। इसके अलावा नोट कर लीजिए, बिल्कुल कैपिटल में और बोल्ड में दे रखा है ये चीज़ कि अगर आप किसी प्राइवेट ट्रैवल एजेंट से बुकिंग करते हैं तो आपको रीइंबर्समेंट नहीं मिलेगी। तो ये दो सोर्स हैं जहाँ से आपको अपने लिए बुकिंग करनी है।
इसके बाद फ्रेंड्स ये भी बताया गया है कि आप जब अपने इंटरव्यू के लिए जाएंगे तो वहाँ पे आप अपनी एयर टिकट्स की हार्ड कॉपीज़ लेके ज़रूर जाइएगा। इसके साथ ही आप अपना जो जितनी भी आपकी एयर फेयर की डिटेल्स हैं वो भी आप इसमें ले जाइएगा, अपने साथ अपना बोर्डिंग पास ज़रूर रखिएगा। इसके बाद फ्रेंड्स अगर आप ट्रेन से ट्रैवल करते हैं तो आपको सेकेंड या स्लीपर क्लास ट्रेन ही इसमें सिलेक्ट करनी है, उन्हीं का अमाउंट आपको रीइम्बर्स करा जाएगा। तो आपको ये सारी इंस्ट्रक्शंस का ध्यान रखना है, इसमें कोई भी गलती मत कीजिएगा। सो फ्रेंड्स ये आपका सारा स्केड्यूल है। जितने भी बच्चों को कॉल आई है सो उनको बहुत बहुत congratulations and all the best for their interview. बहुत अच्छे से अपना इंटरव्यू दीजिएगा और हमारे चैनल को तो आप ज़रूर देखते रहिए, क्योंकि इसमें हम आपके लिए यूपीएससी से रिलेटेड सारी वीडियोज़ एंड अपडेट्स बनाते रहते हैं जो आपको बहुत मदद देंगी। नमस्कार।